उत्पति अध्याएक, सुरुष्टिका वर्णन आदी में पर्मिश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सुरुष्टि की, और पृथ्वी बेडोल और सुंसान पड़ी थी, और गहरे जलके उपर अंधियारा था, तथा पर्मिश्वर का आत्मा जलके उपर मंदलाता था, तब परमिश्वर ने कहा उजियाला हो तो उजियाला हो गया और परमिश्वर ने उजियाले को देखा कि अच्छा है और परमिश्वर ने उजियाले को अंधियारे से अलग किया और परमिश्वर ने उजियाले को दिन और अंधियारे को रात कहा तथा सांज हुए फिर भोर हुआ इस प्रकार पहला दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा जल के बीच एक ऐसा अंतर हो कि जल दो भाग हो जाए तब परमिश्वर ने एक अंतर करके उसके नीचे के जल और उपर के जल को अलग कर दिया और वैसा ही हो गया और परमिश्वर ने उस अंतर को आकाश कहा तथा सांज हुई और फिर भोर हुआ इस प्रकार दूसरा दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा आकाश के नीचे का जल एक स्थान में इकटा हो और सुखी भोमी दिखाए दे और वैसा ही हो गया और परमिश्वर ने सुखी भोमी को प्रुथवी कहा तथा जो जल इकटा हुआ उसको उसने समुद्र कहा और परमिश्वर ने देखा कि अच्छा है फिर परमेश्वर ने कहा पुथ्वी से हरी घास तथा बीजवाले छोटे छोटे पेड और फलदाई रुक्ष भी जिनके बीज उन्ही में एक एक की जाती के अनुसार होते हैं पुथ्वी पर उगे और वैसा ही हो गया तो पुथ्वी से हरी घास और छोटे छोटे पेड जिन में अपने अपनी जाती के अनुसार बीज होता है और फलदाई रुक्ष जिनके बीज एक एक की जाती के अनुसार उन्ही में होते हैं उगे और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है तथा सांज हुए फिर भोर इस प्रकार तीसरा दिन हो गया फिर परमेश्वर ने कहा दिन को राज से अलग करने के लिए आकाश के अंतर में जोतिया हो और वे चिन्हों और नियत समयों और दिनों और वर्षों के कारण हो और वे जोतिया आकाश के अंतर में पुछ्वी पर प्रकाश देने वाली भी और वैसा ही हो गया। तब परमिश्वर ने दो बड़ी जोतिया बनाई। उनमें से बड़ी जोति को दिन पर प्रभुता करने के लिए और छोटी जोति को रात पर प्रभुता करने के लिए बनाया। और तारागन को भी बनाया, परमेश्वर ने उनको आकाश के अंतर में इसलिए रखा कि वे पुत्वी पर प्रकाश दे, तथा दिन और राट पर प्रभुता करे और उजियाले को अंधियारे से अलग करे, और परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है, तथा सांच हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार चवथा दिन हो गया, फिर परमेश्वर ने कहा, जल जीवित प्राणियों से बहुत ही भर जाए, और पक्षी पुछी के उपर आकाश के अंतर में उड़े, इसलिए परमेश्वर ने जाती-जाती के बड़े-बड़े जल जन्तू की, और उन सब ज जीवित प्राणियों की भी सुष्टी की, जो चलते-फिरते हैं, जिन से जल बहुत ही भर गया, और एक-एक चाती के उड़ने वाले पक्षियों की भी सुष्टी की, और परमेश्वर ने देखा की अच्छा है, और परमेश्वर ने यह कहके उनको आर्शिष्टी की फुल फलो और समुद्र के जल में भर जाओ, और पक्षी पुत्वी पर बढ़े, तथा सांच हुई, फिर भोर हुआ, इस प्रकार पांचवा दिन हो गया, फिर परमेश्वर ने कहा, पुत्वी से एक-एक जाती के जीवित प्राणि, अर्थात घेलु पशु, और रेंगने वाल जन्तु और पुत्वी के वनपशु, जाती-जाती के अनुसार उत्पन्द हो, और वैसा ही हो गया, सो परमेश्वर ने पुत्वी के जाती-जाती के वनपशुओं को, और जाती-जाती के घरेलु पशुओं को, और जाती-जाती के भुमी पर सब रेंगने वाले परमिस्वर ने कहा हम मनुष्वों को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाए और वे समुद्र की मचलियों और आकाश के पक्षियों और घरेलू पशियों और सारी पुथवी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पुथवी पर रेंगते हैं अधिका तब परमिश्वर ने मनुश्व को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन्ने किया अपने ही स्वरूप के अनुसार परमिश्वर ने उसको उत्पन्ने किया नर और नारी करके उसने मनुश्वों की सुष्टी की और परमिश्वर ने उनको आशिष दी और उनसे कहा फुलो फ और उसको अपने वश में कर लो और समुद्र की मचलियों तथा आकाश के पक्षियों और पुत्वी पर रेंगने वाले सब जनतू उपर अधिकार रखो। जितने पुत्वी के पश्यों और आकाश के पक्षियों और पुत्वी पर रेंगने वाले जनतू हैं जिन में जीवन के प्रान हैं उन सब के खाने के लिए मैंने सब हरे हरे छोटे पेड दिये हैं और वैसा ही हो गया तब परमिश्वर ने जो कुछ बनाया था सब को देखा तो क्या देखा कि वह बहुत ही अच्छा है तथा सांज हुए फिर भोर हुआ इस प्रकार छटवा दिन हो गया